दोस्त आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि desktop support की job आपको मिलती कैसे है और उसमें क्या क्या requirements होती है जो आपको पढ़ना चाहिए जैसे desktop support I1 और I2 profile की मैं बात करूंगा इसमें तो मेरे दोस्त जो desktop support की job होती है इसमें आपको basic computer knowledge होना चाहिए basic computer knowledge होना बहुत जरूरी है अगर मैं बात करूं एक यह related job से तो एक hardware and networking दोनों का पार्ट होता है जो कि आपको दोनों चीज़ें पढ़नी पढ़ेंगी अब hardware में आपको RAM के बारें पता हो motherboard, hard disk drive, BIOS, CPU, laptop इसको हम desktop बोलते हैं CPU को तो इन चीज़ों का आपको knowledge होना चाहिए जो hardware driver वगएर हम लोग इंस्टाल कराते हैं machine पर इन चीज़ों की basic knowledge होना चाहिए है आपको hard disk default हो जाती है तो क्या राता है RAM में कितने प्रकार की RAM होती है तो जो hardware पार्ट होता ना आपको hardware भी पढ़ना पड़ेगा अब अगर मैं बात करूं याप पर software और application की बात करूं तो आपको basic software application के बारें भी पता होना चाहिए कि software installed कैसे होते हैं software repair कैसे करते हैं operating system system क्या होता है operating system install कैसे करते हैं और basic networking का knowledge आपको होना से यह like DNS क्या होता है dhcp क्या होता है dora process क्या होता है एक basic command होना चाहिए networking कितने परकार की होती है types of network land when man और connectivity के बारे में या जो patch के वाल होती है उसके बारे में यह मतलब basic knowledge आपको होनी चाहिए तो आप desktop support level की initial job आप आराम से पा सकते हो और थोड़ा सा port number के बारे में भी पता होना चाहिए इंटर्वी पर जा सकते हो जो मतलब यूटीव पर आपको वीडियो जो मिलते हैं पूक्डे सपोर्ठ प्रोफाइल के इंटर्वी को साने है इसल दाशे जा सकते हैं अब इसको पर के रहने कि आप regels करते हैं ताइंब करते हैं और जिस्टी में जाके कामरा कर से नेबल करते हैं तो यह बेसिक बेसिक चीज़ हैं जो आपको इसके बारे में पता होनी चाहिए जो आपकी एक इनिशिल जॉब देंगे और इंसाइड और गॉनाजेशन जब काम होता तो जब सर्वर से वह मसीन ऑपरेट हो रही होती है तो यह ऐसे बहुत तरीके की सई आते हैं हमको लोकल और आटलोग कंपनी में बहुत ज्यादा यूज होता तो आपको आउट्लूप में बहुत साथा और पढ़ना कड़ेगा और प्रॉफधा कैसे करते हैं सिगनेशर कैसे करते और मेल सेंट सननर रिसीव रिसिसीवर्ध वह कारें भी उसमें पढ़ना पड़ेगा डेक्षाप सपोर्ट के लिए अगर इसी में मैं बात करूं आइल टू प्रोफाइल की तो काम आपका लगबग लगबग सेम होता है बस थोड़ा सा एक अडवांस हो जाता है का एक्सपीडियंस बेस कंडिडेट हो जाता है वह तो उसक सपोर्ट उनको दिया जाता है तो इसी की थोड़ा सा सीनियर प्रोफाइल है पाकी काम लगबग सेम ही होता है बस थोड़ा सा आगे बल जाते हैं लोग तो एक अल्टू प्रोफाइल होती है तो आप जा सकते हो इनीशियल जॉब के लिए डेक्षाप सपोर्ट के पढ़ां जिसोनगों थे यह प्रोफाइल रयस्ज काम करता है सब्सक्राइत है जो खोड़ा से जयाते हो और सबकूर्ट अब ना at विडियों औल में तियने अग्रेटम device and don't forget to likes and subscribe thank you so much for coming here जय हिंझ जय बारत